Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने Economics का जो सैम्पल पेपर आया उसका पैटर्न देखने वाले हैं, यानी कि अपने एग्जाम का पैटर्न देखने वाले हैं, जो हमारे फाइनल एग्जाम 2023 के एग्जाम में आने वाला है। सो गाइस सबसे पहले तो अगर हम बात करें तो हमें पता होना चाहिए कि हमारे चैप्टर्स की वेटेज कितनी है, राइट right? तभी आप अपने चैप्टर्स पर ज़्यादा ध्यान देने पाओगे, वरना ऐसे हल्के में ले लोगे। तो सबसे पहले हमें चैप्टर की वेटेज पता होनी चाहिए। तो आपको पता है आपके पास Economics में दो बुक है, पहली बुक है आपकी मैक्रो Economics, तो दूसरी है इंडियन इकोनॉमिक, राइट। अब यहाँ पर अगर हम मैक्रो की बात करें गाइस, तो नेशनल इनकम अकेला एक ऐसा चैप्टर है जो 10 मार्क्स कवर करते हैं। नेशनल इनकम अकेला चैप्टर नहीं है, एक्चुअल में इसके बेसिक चैप्टर्स भी हैं 1 2 3 फोर्थ नेशनल इनकम है, तो वो टोटल 10 मार्क्स कवर करते हैं। Money and banking guys 6 marks cover करते हैं, जिसमें बहुत कम टॉपिक है आपके। इनकम डिटर्मिनेशन में टोटल 3 चैप्टर्स आते हैं, 12 मार्क्स ये कवर करते हैं। गवर्नमेंट बजट 6 मार्क्स कवर करते हैं, तो balance of payment plus foreign exchange आपके 6 मार्क्स कवर करते हैं। तो ये मैक्रो Economics की टोटल वेटेज है गाइस। इसके अलावा अगर हम बात करें, अगर आप इसका टोटल करोगे तो ये आपका कितना बनेगा, 40 मार्क्स का, यानी कि 40 मार्क्स की मैक्रो है। तो 40 मार्क्स की हमारी इंडियन इकोनॉमी की बुक है, जिसमें डेवलपमेंट चैप्टर 1 2 3 जिसमें इंडियन इकोनॉमी के बारे में बात करी गई वो 12 मार्क्स का है। उसके बाद करंट चैलेंजेस हमारा 20 मार्क्स का है, जिसमें आ, हमारा पॉवर्टी चैप्टर जो है वो डिलीटेड है, तो पॉवर्टी चैप्टर नहीं करना। उसके अलावा बाकी सारे चैप्टर्स आ रहे हैं। और कंपैरेटिव स्टडी जो हमारा लास्ट चैप्टर है जिसमें इंडिया चाइना पाकिस्तान की बात करी गई है वो 8 मार्क्स का है। So total weightage again 40 marks की हमारी सेकंड बुक की है, ठीक है। अब हम अगर क्वेश्चंस की बात करें तो कितने टाइप के कितने क्वेश्चंस आएंगे, तो गाइस 20 क्वेश्चंस आपके 1 मार्कर आएंगे जो कि एमसीक्यू बेस्ड होंगे, और, अ, टोटल वेटेज 20 मार्क्स की हो गई। चॉइस 6 आएगी। सेक्शन ए में से 3 एमसीक्यू, मतलब, अ, सेक्शन ए में से 3 क्वेश्चंस होंगे जिनमें चॉइस होगी 1 मार्क में, और सेक्शन बी में से भी सेम गाइस 3 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें चॉइस होगी, तो टोटल चॉइसेस 6 होने वाली है। इसके अलावा 4 क्वेश्चन आएंगे गाइस आपके 3 मार्क्स के, टोटल वेटेज हो गई 12, 2 में चॉइस होगी, यानी कि जो 4 क्वेश्चन है गाइस उसमें से 2 क्वेश्चन में चॉइस होने वाली है 3 मार्क्स में, जो सेक्शन ए में से एक क्वेश्चन में और सेक्शन बी में से एक क्वेश्चन में होगी, तो यानी कि दोनों क्वेश्चन, अ, दोनों सेक्शंस में इक्वली चॉइस चल रही है। इसके अलावा 6 क्वेश्चन गाइस आपके आएंगे 4 मार्क्स के, ठीक है, 24 टोटल इसकी वेटेज होगी। देन अगेन सेक्शन ए में एक चॉइस होगी, सेक्शन बी में, तो ज़्यादा चॉइसेस आपको यहाँ नहीं मिल रही। इसके अलावा अगर हम बात करें 4 क्वेश्चन आएंगे गाइस जो लेंथ ही बिग होंगे, और वो छः मार्क्स के होंगे, टोटल वेटेज ट्वेंटी फोर बनेगी और सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन में भी चार में से सिर्फ दो क्वेश्चन में चॉइस मिलेगी, सेक्शन ए में एक क्वेश्चन, सेक्शन बी में एक क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन आने वाला है। और सिक्स मार्क्स में अगर मैं बात करूँ गाइस, आपका जो ये कंपैरेटिव स्टडी है इसको बहुत अच्छे तरीके से करना है, क्योंकि सिक्स मार्क्स का अकेला क्वेश्चन ये आता है जिसमें कोई चॉइस नहीं होती, तो इसको तो बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। और आ, मैं नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगी गाइस उसमें हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगी, तो उनको थोड़े अच्छे तरीके से टॉपिक्स को करना ताकि आपके अच्छे मार्क्स आ सके। और ये गाइस आपका एग्जाम पैटर्न रहने वाला है, ये आपकी बुक की वेटेज रहने वाली है। Economics आप बहुत अच्छी तरीके से कम समय में कर सकते हो, प्लस रिवाइज भी कर सकते हो, वीडियोस अवेलेबल हैं इनकी। अगर किसी भी टॉपिक में फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabita massey, मैसेज करके मुझे पूछ सकते हो। Thank you.